नमस्कार सर।
नमस्कार सर।
सर, क्या नाम है आपका?
सर Sanjay Rathor,
Sanjay ji कहाँ से आए हैं?
गांव सुलगांव, तहसील पुनासा, जिला Khandva, मध्य प्रदेश से आया हूँ सर मैं।
संजय जी, Sant Rampal Ji Maharaj से आपने नाम दीक्षा कब ली?
सर मैंने 16 दिसंबर 2013 में Sant Rampal Ji Maharaj जी से नाम दीक्षा ली।
Sant Rampal Ji Maharaj से नाम दीक्षा लेने से पहले क्या आप कोई भक्ति साधना करते थे?
जी सर, मैं सभी देवी देवताएं जैसे दुर्गा जी, शिव भगवान, इनकी भक्ति करता था सर मैं।
तो जो देवी देवता दुर्गा आदि की आप भक्ति करते थे, उससे आपको क्या क्या लाभ हुए?
सर जैसे कि लाभ का तो कुछ बता नहीं सकते क्योंकि उस समय इतना ज्ञान नहीं था लाभ और हानि का, लेकिन फिर भी उन भक्ति को करते करते जैसे हमारे पिताजी शराब बहुत पीते थे, जैसे कि शराब पीना पापा का, घर में लड़ाई झगड़ा करना और घर में किसी प्रकार का भी यानी कि सुख नहीं रहना, ये सारी हानि हुआ करती सर हमको।
तो सर, Sant Rampal Ji Maharaj की शरण में आप कैसे आए?
सर मैं Sant Rampal Ji Maharaj जी की शरण में इस प्रकार से आया। हमारे यहाँ एक अंकल जी थे जो कि सनावत चले गए थे हमारे गांव से कुछ दूर। उनको एक पुस्तक मिली, उन्होंने उस पुस्तक को पढ़ी, फिर उन्होंने हमको ज्ञान बताया Sant Rampal Ji Maharaj जी का। तो उन्होंने हमको बताया कि ये ज्ञान गंगा पुस्तक है, आप इसे पढ़िए। तो हमने उस पुस्तक को पढ़ी। उस पुस्तक को पढ़ने के बाद हम Sant Rampal Ji Maharaj जी के शरण में आए।
तो सर, Sant Rampal Ji Maharaj की शरण में आने के बाद Sant Rampal Ji Maharaj के लाखों अनुयायियों से हमने सुना है कि बहुत से लाभ प्राप्त होते हैं। क्या आपके साथ भी कोई ऐसा अनुभव है?
जी सर, हमारे साथ भी परमात्मा जी ने बहुत दया बख्शी है, हमें भी लाभ मिला है। जैसे कि मैं आपको बताऊंगा, स्टार्टिंग में सबसे पहले जैसे दास एक कमर की समस्या थी, जो कि दास नाना जी के घर पे था, तो वहाँ पर चलते चलते गिर गया था। तो वो कमर की समस्या परमात्मा जी Sant Rampal Ji Maharaj जी की शरण में आने और नाम दीक्षा लेने से ही समाप्त हो गई। उसके बाद दास पेंटिंग करता है। दास तीस फीट ऊपर से मंदिर का गुंबज कर रहा था, दोपहर का समय था, दोपहर के बारह बजे, और उस समय ऊपर से पेंटिंग करते करते तीस फीट ऊपर से दास नीचे गिरा। लेकिन Sant Rampal Ji Maharaj जी की ऐसी दया रही कि जो हंड्रेड परसेंट मौत लिखी हुई थी, उस मौत को Sant Rampal Ji Maharaj जी ने टाली। और उस उसी दौरान कुछ समय के पश्चात हमारे वहीं जैसे कि बड़वानी ज़िला पड़ता है, वहाँ पर satsang रखा गया था। तो हमारे पिताजी और एक भगत जी बाइक से गए हुए थे, वहाँ से रिटर्न आ रहे थे वापस में। तो इधर से खलघाट के पास एक बस जा रही थी, उधर से हमारे पिताजी और वो सामने जो साथ में भगत जी थे वो बाइक से आ रहे थे। इधर से जाती हुई बस के दोनों टायर निकल गए। अब इन्हें ये नहीं मालूम, बस भी अच्छी खासी स्पीड में थी, इन्हें ये नहीं मालूम कि ये जो टायर है वो इतने स्पीड से आ रहे हैं। लेकिन जैसे ही संत रामपाल जी महाराज जी द्वारा जो भक्ति बताई गई, जो मंत्र दिए हुए, जो जाप किया, वैसे ही आते हुए टायर एकदम से संत रामपाल जी महाराज की दया से कट गए और जो तख्ती हुआ करती दिशा चक्र, उसको लेकर एकदम गड्ढे में गिर गए। तब पता चला कि ये जो टायर थे काफ़ी स्पीड में थे, कभी हमारे ऊपर आ जाते तो हंड्रेड परसेंट मौत लिखी होती। उसके बाद परमात्मा जी ने बहुत से चमत्कार किए हैं। जैसे सर हमारा भांजा है जिसको बचपन से ही मिर्गी की बीमारी थी और उसका सारी जगह इलाज करवाया, लेकिन फिर भी कोई आराम नहीं लगा। फिर उसके बाद संत रामपाल जी महाराज जी से नाम दीक्षा दिलाई। नाम दीक्षा लेने के बाद से वो आज बीमारी नहीं रही है। आपको विश्वास नहीं हो तो हमारे साथ हमारा भांजा आया हुआ है, आप उनसे पूछ सकते हो।
क्या नाम है आपका?
दक्षदास।
आपको कोई बीमारी थी?
मिर्गी के दौरे आते थे।
अभी भी आते हैं?
नहीं, अब नहीं आते।
अब आपकी बीमारी ठीक हो गई?
हाँ।
कैसे ठीक हुई?
संत रामपाल जी महाराज के शरण में शरण में आने से।
सर, आपने बताया कि संत रामपाल जी महाराज की शरण में आने के बाद आपको लाभ प्राप्त हुए। आपके भांजे से हमने जाना कि उसके मिर्गी के दौरे भी ठीक हो गए। आज संत रामपाल जी महाराज जेल में हैं, तो यह कैसे संभव हो सकता है कि एक संत जेल में है और उनके जेल में होते हुए भी उनके लाखों शिष्यों की बीमारियां ठीक हो रही हैं, उन्हें लाभ प्राप्त हो रहे हैं?
ऐसे संभव है क्योंकि जो संत रामपाल जी महाराज जो भक्ति बताते हैं वो शास्त्रों के अनुसार भक्ति बताते हैं और उन्हीं मंत्रों के द्वारा ये सारी चीज़ें संभव हो सकती है। जैसे कि आज संत रामपाल जी महाराज, जैसे आप बोल रहे हो कि जेल में है, वो तो हमेशा हमारे साथ में है, लेकिन जगत है उनके लिए सिर्फ वो जेल में है और संत रामपाल जी महाराज हमारे पल पल साथ में है और उनके द्वारा जो भक्ति साधना बताई जा रही है उससे कैंसर से कैंसर जैसी बीमारी भी ठीक हो रही है। तो ये तो मामूली सी बात है भगत जी, छोटी छोटी बीमारियां ठीक होना। और मेरे जैसे लाखों लोग हैं जो कि संत रामपाल जी महाराज जी के जेल जाने के बावजूद भी आज नाम दीक्षा लेकर और अपना जो भी समस्या थी, बीमारी थी, उनका समाधान करवा रहे हैं और लाभ लाभ प्राप्त कर रहे हैं।
सर, आपने बताया कि आपके जैसे लाखों लोग संत रामपाल जी महाराज से नाम दीक्षा लेके लाभ प्राप्त कर रहे हैं, तो जो जन समुदाय आज आपको देख रहा है उनको आप क्या संदेश देना चाहोगे?
सर, हम संदेश तो क्या प्रार्थना कर सकते हैं सारे भगत समाज से कि आप भी संत रामपाल जी महाराज जी के शरण में आओ और अपना कल्याण करवाओ।
सर, संत रामपाल जी महाराज की शरण में कैसे आ सकते हैं?
जैसे चैनलों पे satsang आते संत रामपाल जी महाराज के, उसी चैनल पर नीचे एक पट्टी चलती है, उनमें सारे कॉन्टैक्ट नंबर है और सभी ज़िलों में और सभी राज्यों में संत रामपाल जी महाराज जी के द्वारा जो भक्ति बताई जा रही है उनका नामदान सेंटर भी खुल चुका है। तो आप उनसे कांटेक्ट करके और अपने नज़दीकी सेंटर से जाकर नाम दीक्षा प्राप्त कर सकते हैं।
धन्यवाद सर।
सत साहिब।